Hello friends, welcome to creative life. आज हम लोग जो है देख रहे हैं जो है मिक्स्ड ऑपरेशन, मिश्र संक्रियाएं, और इसमें जो है हमारा अभ्यास प्रश्न है आज। तो आज हम अभ्यास प्रश्न को सॉल्व करते हैं। चलिए शुरुआत करते हैं हम पहले प्रश्न से। इसमें दिया गया है हल करो। इसमें क नंबर है और इसमें पहले देखिए छत्तीस भागे छः गुणे सात ऋण तीन धन चार आपको दिया गया है। चलिए इसको सबसे पहले हम लोग सॉल्व कर लेते हैं। तो यहाँ पर हम सबसे पहले जो करेंगे वो भाग की प्रक्रिया करेंगे और उसके आगे यहाँ पर हम क्रम से लिखते जाएंगे। तो ये हो जाएगा छः छाक छत्तीस, तो मतलब छः बार जाएगा, छत्तीस में छः का भाग देंगे तो ये छः गुणे आगे जो चीज़ें हैं उसको हम वैसे लिख दे रहे हैं, सात ऋण तीन धन आठ। ठीक, अब इसके बाद हम भाग के बाद गुणा करेंगे, ये हो जाएगा सतछंग बयालीस या छः सत्ते बयालीस जो कह लीजिए, ये हो गया बयालीस ऋण तीन धन आठ। अब हम जोड़ की प्रक्रिया करेंगे तो धन बयालीस और ये आठ, तो ये आपका हो जाएगा आठ दो दस और ये हो जाएगा आपका हासिल एक चार एक पाँच। अब इसमें बच रहा है अगला स्टेप माइनस का, तो हम घटा देंगे इसमें से पचास माइनस तीस जब आप करेंगे तो यहाँ पर आपका जो आंसर आ जाएगा वो आ जाएगा सैंतालीस। ठीक, तो चलिए इसके बाद हम अगले प्रश्न को सॉल्व कर लेते हैं जो कि है प्रश्न नंबर ख। ये भी हल करना है। चलिए देखते हैं हम किस प्रकार से यहाँ पर प्रश्न दिए गए हैं। यहाँ पर सबसे पहले पहले 117 में हम 9 का भाग देंगे तो 117 भागे 9 करेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा नौ एक कम नौ और उसके बाद यहाँ पर हो जाएगा ग्यारह में से नौ घटाएंगे तो ये हो जाएगा दो और यहाँ पर सात उतार लेंगे तो नौ अठारह नौ त्रिक सत्ताईस, यहाँ पर बच जाएगा ये तेरह, तो इसकी जगह पे हम तेरह लिख देंगे। उसके बाद माइनस पाँच गुणे दो लिख देंगे। अब इसके बाद गुणा वाला सेक्शन हम करेंगे, ये हो जाएगा तेरह माइनस पाँच दूनी दस। अब इसको हम घटा लेंगे, तेरह में से आप दस घटाएंगे तो जो आपका आंसर आ जाएगा वो आ जाएगा तीन। इस प्रकार से इस प्रश्न को आप सॉल्व कर सकते हैं। चलिए अब इसके बाद जो है हम लोग अगले प्रश्न की तरफ चलेंगे। तो जो हमारा अगला प्रश्न है वो है प्रश्न नंबर ग। देखते हैं प्रश्न नंबर ग क्या कह रहा है। यहाँ पर स्टेप्स दिए गए हैं किस प्रकार से हमको करना है। बारह गुणे आठ माइनस या फिर जो ऋण आप कहते हैं ऋण ग्यारह धन चार भागे दो। सबसे पहले हम भाग की प्रक्रिया करेंगे, बाकी चीज़ें उसी स्टेप में हम लिख देंगे। चलिए तो ये हो जाएगा बारह गुणे आठ।
ऋण ग्यारह धन, उसके बाद चार भागे दो करेंगे तो दो दूनी चार, यहाँ पर दो बच जाएगा। अब उसके बाद गुणा की प्रक्रिया करेंगे, बारह अट्ठे छियानवे माइनस ग्यारह धन दो, अब छियानवे में हम दो जोड़ देंगे, ये हो जाएगा अट्ठानवे माइनस ग्यारह। अब इसको आप घटा देंगे तो यहाँ पर आठ में से एक जाएगा सात बच जाएगा और नौ में से एक जाएगा ये आठ बच जाएगा। तो आपका जो आंसर आ जाएगा वो आ जाएगा आपका एट्टी सेवन। ठीक, इसी प्रकार से आप प्रश्नों को आसानी से सॉल्व कर लेंगे। आप इसको क्रम से बराबर के नीचे बराबर लिखते हुए सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो जैसा कि प्रश्न में यहाँ से इसके नीचे ही आप बराबर करते हुए सॉल्व करेंगे। तो चलिए घर नंबर देख लेते हैं। 445 धन 35 भागे पाँच ऋण बत्तीस गुणे नौ। सबसे पहले भाग की प्रक्रिया हम करेंगे, ठीक। तो यहाँ पर हम बराबर करके लिख दे रहे हैं चार सौ पैंतालीस धन, अब ये पाँच सत्ते पैंतीस ऋण बत्तीस गुणे नौ, ठीक। अब यहाँ पर चार सौ पैंतालीस धन सात माइनस, अब इसमें आपकी गुणा की प्रक्रिया है, तो गुणा की प्रक्रिया आपको क्या करना है, बत्तीस गुणे नौ करना है। बत्तीस गुणे आप नौ करके कहीं पर देख सकते हैं, तो नौ दूनी अठारह की आठ हासिल लगा एक, नौ अठारह नौ त्रिक सत्ताईस एक अट्ठाईस, तो ये आपका आ जाएगा दो सौ अट्ठासी। ठीक, अब इसके बाद आगे हम कर लेंगे तो धन धन को जोड़ देंगे तो सात पाँच बारह की दो हासिल लगा एक, ये चार एक पाँच हो जाएगा, ये चार सौ बावन माइनस दो सौ अट्ठासी, इसको भी आप घटा देंगे जैसा कि आपको दिया गया है चार सौ बावन माइनस दो सौ अट्ठासी। चलिए इसको हम लोग घटाकर देख लेते हैं। यहाँ पर चार सौ बावन माइनस दो सौ अट्ठासी, तो बारह में से दो, दो में से आठ जाएगा नहीं तो ये हो जाएगा बारह, बारह में से आठ गए तो यहाँ पर आ जाएगा आपका चार। अब यहाँ पर बच गया आपका चार, तो चौदह, चौदह में से आठ जब आप घटाएंगे तो आठ छः चौदह होता है, तो यहाँ पर हो जाएगा छः, यहाँ पर उधार गया था तो यहाँ पर तीन में से दो का एक, तो आपका जो आंसर आएगा वो आएगा आपका एक सौ चौंसठ। इस प्रकार से इस प्रश्न को आप आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। ठीक इसी प्रकार से अगला प्रश्न है, अगले प्रश्न को भी हम सॉल्व करके देख लेते हैं, जो कि है आपका अंगा नंबर प्रश्न का एक का अंग। तो यहाँ पर जो दिया गया है प्रश्न वो है 505।
भागे पाँच धन दो सौ पंद्रह। इसको इसके आगे ही हम लोग सॉल्व करेंगे। पाँच सौ पाँच में आप पाँच का जब भाग देंगे तो आप करके देख सकते हैं, पाँच सौ पाँच भागे पाँच, ये हो जाएगा पाँच इक्कम पाँच, ठीक। यहाँ पर आ जाएगा शून्य शून्य, तो पाँच शून्य शून्य, फिर यहाँ पर उतरा पाँच, फिर पाँच इक्कम पाँच, तो आपका आ जाएगा यहाँ पर एक सौ एक धन, उसके आगे वाला दो सौ पंद्रह। तो आप इसको जोड़ दीजिए, पाँच एक छः एक दो एक तीन, तो आपका जो आंसर आ जाएगा वो आ जाएगा आपका तीन सौ सोलह। इस प्रकार से आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। चलिए छः नंबर प्रश्न को हम देख लेते हैं। इकतालीस माइनस आठ गुणे चार भागे एक धन तीन। सबसे पहले भाग कर लेंगे हम, चार भागे एक तो ये एक चौके चार ही होगा। यहाँ पर आप लिख सकते हैं आगे वाला जो भी अंक है आपका, उसके बाद गुणक निशान एक चौके चार तो ये चार ही हो जाएगा, प्लस तीन हो जाएगा। अब इसमें हमको गुणा करना है तो गुणा का सेक्शन ये है। यहाँ पर हम करेंगे इकतालीस माइनस आठ चौका बत्तीस, माइनस है तो यहाँ पर आगे माइनस रहेगा, या फिर चार अट्ठे बत्तीस, बत्तीस धन तीन, तीन को इधर करके आप जोड़ लीजिए, ये हो जाएगा तीन एक चार चौवालीस माइनस बत्तीस। अब इसको जब आप घटाएंगे चार में से दो गए दो और चार में से तीन गए एक, तो यह आपका जो आंसर आ जाएगा वो आ जाएगा बारह। तो यहाँ पर जो भी प्रक्रियाएं दी गई हैं उनको आपको बताए गए नियम के आधार पर ही करना है। जैसा कि आपको अभ्यास प्रश्न से पहले जो चैप्टर है मिश्र संक्रियाएं, इसमें आपको बताया गया है ये सॉल्व करने की प्रक्रिया जो होती है भाग, फिर गुणा, फिर जोड़, फिर घटाना, इस प्रकार की जो प्रक्रिया होती है इसके माध्यम से आप जो है इसको सॉल्व कर सकते हैं। अब यहाँ पर जो है अनुमान लगाकर हल बताना है आपको। तो यहाँ पर जो आपको पहला प्रश्न दिया गया है का, तो यहाँ पर अनुमान लगा के बताएंगे हम लोग। तो सात शून्य शून्य, ठीक, तो उसके बाद भाग देंगे तो यह भी शून्य हो जाएगा। इसको आपको सॉल्व नहीं करना है, बस अनुमान लगा के बताना है। ख में देखिए तो पाँच भाग देंगे तो ये शून्य आ जाएगा, ये टोटल आपका जो है गुणा करने पर ये शून्य हो जाएगा, ठीक। और यहाँ पर भी शून्य है, इसको आप करेंगे गुणा तो ये शून्य हो जाएगा प्लस एक, और यहाँ पर आपका जो आंसर आ जाएगा शून्य में एक जोड़ेंगे एक हो जाएगा। उसके बाद ये सवाल देख लेते हैं हम। सबसे पहले भाग देंगे तो एक दुक्के दो, तो यहाँ पर दो ही हो जाएगा, तो सौ दुआई ये हो जाएगा आपका दो सौ। इस प्रकार से आसानी से इस प्रकार के प्रश्न आप सॉल्व कर सकते हैं। बहुत ही सिंपल हैं और बहुत ही आसानी से ये सॉल्व हो जाते हैं। चलिए अब जो है इबारती प्रश्न को देख लेते हैं।
साइकिल के एक कारखाने में जो है एक हज़ार पाँच सौ पैंसठ तथा दूसरे कारखाने में चार हज़ार दो सौ छत्तीस साइकिलें प्रतिदिन बनती हैं। तो बताइए दोनों कारखानों में सत्ताईस दिन में कुल कितनी साइकिलें बनेंगी। पहले देख लेंगे हम क्या-क्या चीज़ें दिया गया है। इसमें हम सबसे पहले देखेंगे कि कुल दोनों कारखानों में जो है कितनी साइकिलें प्रतिदिन बनती हैं। तो पहले कारखाने में एक हज़ार पाँच सौ पैंसठ हो जाएगा और उसके बाद दूसरे कारखाने में चार हज़ार दो सौ छत्तीस हो जाएगा। ठीक, अब इसको जो है इतना करने पर आपको पता चल जाएगा, इसको अगर आप जोड़ लेंगे तो कितनी साइकिलें जो है प्रतिदिन बनती हैं। तो आप इसको जोड़ लेंगे तो ये हो जाएगा छः पाँच ग्यारह की एक हासिल लगा एक, छः तीन नौ एक दस हासिल लगा एक, पाँच दो सात एक आठ चार एक पाँच। तो आपका जो आंसर आया पाँच हज़ार आठ सौ एक। आप इसको जब जोड़ेंगे एक हज़ार पाँच सौ पैंसठ और इसमें जोड़ेंगे चार हज़ार दो सौ छत्तीस, तो आपका जो आंसर आएगा पाँच हज़ार आठ सौ एक आएगा। अब इसमें जो है कुल कितने दिन के लिए पूछ रहा है, सत्ताईस दिन के लिए, तो इसमें हम जो है सत्ताईस का गुणा कर देंगे। जब आप पाँच हज़ार आठ सौ एक में सत्ताईस का गुणा करेंगे तो आपको रिजल्ट मिल जाएगा। जो आपका रिजल्ट आएगा वही जो है आपका ये आंसर होगा कि उतनी ही जो है साइकिल जो है कारखाने में प्रत्येक दिन बनती है। प्रतिदिन जो है आपको मिल रहा है, उसके बाद सत्ताईस दिन का पूछ रहा है तो उसमें आपको गुणा कर देना है। तो जब आप इसको गुणा करेंगे तो देख सकते हैं यहाँ पर हम गुणा करके देख लेंगे, पाँच हज़ार आठ सौ एक गुणे सत्ताईस कर देंगे तो यहाँ पर सात एक कम सात, सात शून्य शून्य, सात अठे छप्पन, छः हासिल लगा पाँच, सात पच्चे पैंतीस, पैंतीस पाँच चालीस। यहाँ पर जो है हम कटकुट का निशान लगा देंगे या जीरो लिख सकते हैं। दो एक कम दो, दो शून्य शून्य, आठ दूनी सोलह छः हासिल लगा एक, पाँच दूनी दस एक ग्यारह। अब इसको आप जोड़ दीजिए सात दो छः छः पाँच एक, तो ये आपका आ जाएगा एक लाख छप्पन हज़ार छः सौ सत्ताईस। तो ये आपका आंसर हो जाएगा। आप यहाँ पर डायरेक्ट आंसर लिख दीजिए एक लाख छप्पन हज़ार और छः सौ सत्ताईस। तो इस प्रकार से आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। चलिए इसके बाद जो है नेक्स्ट जो आपका प्रश्न है प्रश्न नंबर चार, इसको हम लोग सॉल्व करते हैं और इसका भी आंसर निकालते हैं।
तो चार नंबर प्रश्न कह रहा है कि अमन ने जो है तीन सौ रुपये की दर से आठ बस्ते खरीदे और पचहत्तर रुपये की दर से जो है सोलह रजिस्टर खरीदे। तो दोनों वस्तुओं में खर्च किए गए रुपए का अंतर बताना है। तो यहाँ पर सबसे पहले हम तीन सौ रुपये की दर से आठ बस्ते, तीन सौ गुणे आठ करेंगे हम, तो जो आपका ये आ जाएगा आठ तिरिक चौबीस, तो ये हो जाएगा दो हज़ार चार सौ। कितने बैग खरीदने में, आठ बस्ते खरीदने में इतने पैसे लगे। और उसके बाद पचहत्तर रुपये की दर से सोलह रजिस्टर, पचहत्तर गुणे सोलह कर लीजिए। आप यहाँ पर इसका कंप्लीट आंसर निकाल सकते हैं गुणा करके। तो छः पंजे तीस शून्य हाफिल लगा तीन, सात छंग बयालीस तिरालीस चौवालीस पैंतालीस, ठीक। अब उसके बाद यहाँ पर एक है तो यहाँ पर आप क्रॉफ लगा दीजिए, जीरो लगा दीजिए, एक पच्चे पाँच, एक सत्ते सात, तो यहाँ पर आप कर देंगे जीरो पाँच पाँच दस और ये सात चार ग्यारह एक बारह। इस प्रकार से आपको जो है आंसर मिल जाएगा। हमने किया पचहत्तर गुणे सोलह, क्योंकि यहाँ पर पचहत्तर रुपये की दर से जो है सोलह रजिस्टर खरीदे गए हैं। जब आप गुणा करेंगे तो आपको जो है बारह सौ मिल जाएगा आंसर। इसको एक हज़ार दो सौ या बारह सौ आप जो कहना चाहें। अब दोनों वस्तुओं में खर्च किए गए रुपए का अंतर, तो बड़े वाले में से छोटा वाला आप घटा दीजिए। यहाँ पर घटाएंगे तो शून्य शून्य चार में से दो गए दो और एक में से दो में से एक गए एक, तो जो आपका आंसर आ जाएगा वो आ जाएगा आपका बारह सौ रुपये। मतलब दोनों वस्तुओं में जो आपने सामान खरीदा है उसमें अंतर जो है वो बारह सौ या फिर एक हज़ार दो सौ रुपये का है। तो चलिए इसके बाद हम अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला हमारा जो प्रश्न है वो है प्रश्न नंबर पाँच है। बरखान ने बीस रुपये की दर से बहत्तर पेन खरीदी, तो बहत्तर गुणे बीस कर दीजिए आप सबसे पहले, तो शून्य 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 हो जाएगा। उसके बाद दो दूनी चार और सात दूनी चौदह, तो ये आपका आ जाएगा एक हज़ार चार सौ चालीस। और दो सौ रुपये की दर से तीन पुस्तकें, दो सौ रुपये की दर से तीन पुस्तकें, तो गुणे तीन करेंगे तो ये हो जाएगा तीन दूनी छः सौ, ठीक, छः सौ। उसके पास अब छः हज़ार पाँच सौ रुपये बचे हैं, मतलब इसके बाद भी वो छः हज़ार पाँच सौ रुपये उसके बचे हुए हैं। तो बरखा कितने रुपए लेकर बाजार गई थी? तो ये तीनों चीज़ें आप जो है यहाँ पर जोड़ देंगे, ठीक है। इसको आप नहीं जोड़ेंगे क्योंकि ये गुणा करके आपका आंसर आ गया है। इतना जो है उसने जो है पेन खरीदा और इतने रुपए में जो है पुस्तकें खरीदी और उसके बाद भी छः हज़ार पाँच सौ रुपये बचा है। आप सब जोड़ देंगे तो पता चल जाएगा कितने रुपए उसके पास थे। तो जीरो और यहाँ पर हो जाएगा चार और ये छः चार दस पाँच पंद्रह हासिल लगा एक, छः एक सात एक आठ। तो आपका जो आंसर आया है वो है आठ हज़ार पाँच सौ चालीस रुपये। तो कुल कंप्लीट जो पैसे बरखा बाज़ार लेके गई थी वो है आठ हज़ार पाँच सौ चालीस रुपये। चलिए अब उसके बाद यहाँ पर जो है एक आपका मानसिक योग्यता से संबंधित प्रश्न है। इसमें आपको बताना है कि कौन-कौन सी चीज़ें और किस प्रकार से आप गुणा, जोड़, घटाना और भाग की प्रक्रिया का उपयोग करते हुए इसको सॉल्व करके यहाँ पर आंसर ला सकते हैं। चलिए सबसे पहले यहाँ पर कुछ चीज़ें दी गई हैं, जैसे बारह पंजे साठ, साठ में से दस घटाएंगे ये पचास, ये चीज़ें आपको दी गई हैं। और उसके बाद नीचे यहाँ पर सॉल्व करना है आठ, नौ और चार, ऐसा यहाँ पर जो है कुछ निशान लगाना है जिससे यहाँ पर अट्ठारह लास्ट में रिजल्ट आ जाए। हम लोग यहाँ पर गुणा करेंगे नौ आठ बहत्तर और बहत्तर में फिर हम भाग दे देंगे किसका, चार का। बहत्तर में जब आप चार का भाग देंगे तो ये हो जाएगा चार एक कम चार और यहाँ पर बच जाएगा तीन और ये हो जाएगा चार अट्ठे बत्तीस, तो आपका जो है अट्ठारह यहाँ पर रिजल्ट आ जाएगा। ठीक उसी प्रकार से आगे भी हम करेंगे। यहाँ पर जो है खाली स्थानों में हम उचित चिन्ह लगाएंगे तो हम यहाँ पर गुणा करेंगे, ठीक है, तो ये हो जाएगा चौदह अट्ठाईस, चौदह त्रिक बयालीस हो जाएगा, ठीक, तो चार तीन बारह, तीन एक कम तीन एक चार, ठीक, तो चौदह त्रिया बयालीस। अब इसमें से हम लोग जो है बीस घटा देंगे, जब आप बीस घटा देंगे तो आपका जो रिजल्ट आ जाएगा दो और दो बाईस, यहाँ पर आप देख रहे हैं बाईस आपका रिजल्ट आ गया है। ठीक इसी प्रकार से अब हमको यहाँ पर खड़े खड़े भी करना है। यहाँ पर जैसे किया गया है बारह अट्ठे छानबे, छानबे में चौदह जोड़ेंगे तो ये आ जाएगा एक सौ दस। ठीक इसी प्रकार से हमको यहाँ पर भी सॉल्व करना है। तो यहाँ पर भी हम गुणा करेंगे तो पाँच नवा पैंतालीस और पैंतालीस में भाग देंगे हम तीन का, तो आ जाएगा ये पंद्रह, पैंतालीस भागे तीन करिए तो ये हो गया तीन एक कम तीन, एक पाँच तीन पच्चीस पंद्रह, तो यहाँ पर आपका पंद्रह रिजल्ट आ जाएगा। ठीक उसी प्रकार से इसको भी हम करेंगे। यहाँ पर हम गुणा करेंगे दस गुणे चार, दस चौके चालीस हो जाएगा और साठ लाना है तो यहाँ पर बीस है तो यहाँ पर हम जो है बीस को जोड़ देंगे तो चालीस प्लस बीस ये हो जाएगा आपका साठ। और ठीक उसी प्रकार से अगला प्रश्न है पचास अठारह बाईस, ऐसे हमको करना है जिससे ये हो जाए बयालीस। तो हम पचास में अठारह जोड़ देंगे ये आपका हो जाएगा अड़सठ, पचास दस साठ आठ अड़सठ, और इसमें से हम बाईस क्या करेंगे घटा देंगे तो आठ में से दो गए छः, छः में से दो गए चार, तो आपका जो है यहाँ पर छियालीस आंसर आ जाएगा। इस प्रकार से आप मानसिक योग्यता के प्रश्न को भी सॉल्व कर सकते हैं। तो ये रहा हमारा आज का वीडियो। पूरा वीडियो को देखने के लिए आपको धन्यवाद। आशा करते हैं कि आपको कुछ नई चीज़ें इससे सीखने को मिली होंगी। तो प्लीज़ चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.